हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका फार्मा एजुकेशन के सबसे बड़े digital platform GPAT discussion centre में। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे ESIC PHARMACIST MARATHON SERIES की और इसमें हम बहुत सारे टॉपिक्स कवर कर चुके हैं। इससे पहले, इस लेक्चर से पहले हमने 99 पार्ट्स या कह सकते हैं कि 99 लेक्चर्स हम लोग कवर कर चुके हैं। आज मैं आपको यहाँ पर डिस्कस कराने जा रहा हूँ हंड्रेड सौवा पार्ट या इस सीरीज का सौवा लेक्चर, और टॉपिक है physical pharmaceutics, physical pharmacy और सब्जेक्ट हमारा फार्मास्यूटिक्स रहेगा। तो दोस्तों फिर से मैं याद दिला दूँ, इस पूरी ESIC PHARMACIST MARATHON SERIES में 5000 एमसीक्यूज होने वाले हैं। इसमें, इसमें आपको ना केवल ESIC pharmacist exam के लिए आपको काफी हेल्प होने वाली है, बल्कि दूसरे भी एग्जाम्स जैसे कि central drug inspector exam, central pharmacist exam, state pharmacist exam और ना केवल स्टेट डीआई एग्जाम में भी आपको काफी कुछ हेल्प मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, इसी तरीके से आप लोग जुड़े रहिए और देखते रहिए हमारी ये सीरीज। तो चलिए आज की सीरीज हम शुरू करते हैं यहाँ पर, और इस, अ, लेक्चर का पहला क्वेश्चन और इस सीरीज का question number 2971, micromeritics refers to the study of. चलिए माइक्रोमेरिटिक्स से क्वेश्चन लिया गया, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। माइक्रोमेरिटिक्स का मतलब क्या होता है? Microscopes, micro organism, metric system of measurement, small particle. मतलब इस क्वेश्चन में यह पूछा गया कि माइक्रोमेरिटिक्स जो एक साइंस होता है, आपका फार्मेसी का साइंस होता है, इस साइंस में हम लोग किसकी स्टडी करते हैं? माइक्रोस्कोप की स्टडी करते हैं, या माइक्रो ऑर्गेनिज्म की स्टडी करते हैं, या मैट्रिक सिस्टम ऑफ मेजरमेंट की मेजरमेंट करते हैं, या फिर, अ, स्मॉल पार्टिकल की स्टडी करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल डेफिनेशन अगर आप उठा के देखोगे तो मा-, माइक्रोमेरिटिक्स की डेफिनेशन में लिखा हुआ है study of small particle, study of smaller size particles को हम क्या बोलते हैं? माइक्रोमेरिटिक्स। तो दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? D is the right answer. चलिए देखते हैं यहाँ का पॉसिबल डिस्क्रिप्शन। माइक्रोमेरिटिक्स एक साइंस होता है, टेक्नोलॉजी होता है, इसमें स्मॉल पार्टिकल्स को हम क्या कह सकते हैं, स्मॉल पार्टिकल्स की स्टडी करते हैं, और इस साइंस को डेमोन्स्ट्रेट किया था जोसेफ एम डेलावेला ने। तो याद, याद रखिए इसको, आपको साइंटिस्ट का नाम भी याद रखना है ताकि आपको फ्यूचर में अगर माइक्रोमेरिटिक्स से रिलेटेड साइंटिस्ट का कोई नाम आता है तो आप डेफिनेटली इस क्वेश्चन को सही कर पाएँगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Sedimentation rate of suspension is studies by. तो दो, दोस्तों यहाँ पर सेडिमेंटेशन जो रेट रह-, रहती है और सेडिमेंटेशन रेट जो हम पढ़ते हैं, देखा होगा आप लोगों ने, V equal to, uh, D square, uh, D square rho S minus rho naught G upon, uh, 18 eta. Yes, तो मैं स्टोक्स लॉ यहाँ पर आपको, uh, सॉरी सेडिमेंटेशन रेट यहाँ पर, uh, निकालने के लिए एक लॉ लिख देता हूँ। यहाँ पर V equal to D square rho S minus rho naught G upon 18 eta.
तो यहाँ पर देखिए जो वी आपको दिखाई दे रहा है सेडिमेंटेशन रेट है, और सेडिमेंटेशन रेट को एक्सप्लेन करने के लिए, डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए हम एक इक्वेशन या कह सकते हैं एक लॉ की हेल्प लेते हैं। इस पूरे इक्वेशन को, इस पूरे लॉ को बोलते हैं हम स्टोक्स लॉ। क्या बोलते हैं दोस्तों? Stokes law. तो, अ, स्टोक्स लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, स्टोक्स लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टोक्स लॉ की हेल्प से हम रेट ऑफ सेडिमेंटेशन को फाइंड आउट करते हैं। रेट ऑफ सेडिमेंटेशन जो होती है वो पार्टिकल के साइज के ऊपर डिपेंड करती है, डेंसिटी डिफरेंस मीडियम और पार्टिकल के डेंसिटी डिफरेंस के बीच डिपेंड कर, अ, करती है, मतलब एक्सटर्नल फेज और इंटरनल फेज के डेंसिटी डिफरेंस पर डिपेंड करती है और साथ ही साथ विस्कोसिटी के ऊपर भी डिपेंड करती है। तो इन तीनों फैक्टर को एक्सप्लेन करने के लिए हमने कंबाइंड एक लॉ, एक स्टोक्स साइंटिस्ट थे, उन्होंने एक लॉ डेवलप किया, उसको बोलते हैं स्टोक्स लॉ। तो स्टोक्स लॉ की हेल्प से डेफिनेटली हम किसको फाइंड आउट करते हैं, सेडिमेंटेशन रेट को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, C, C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, उससे पहले हम करेक्ट आंसर देख लेते हैं। ये इसका पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है जो मैंने आपको बताया था। D is the particle diameter, rho one is the density of internal phase, rho two, rho two is the density of external phase, G is the acceleration of gravity, 18 is the number, eta is the viscosity of dispersion medium. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Apparent bulk density is expressed, bulk density को एक्सप्रेस, कोई भी डेंसिटी हो, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में अपरेंट दिया हुआ है तो आप लोग घबराइएगा नहीं कि अपरेंट बल्क डेंसिटी कुछ अलग होती है, ठीक है। डिफरेंट टाइप की डेंसिटीज होती है, लेकिन सबका अगर देखें, सबकी अगर यूनिट देखें तो सिमिलर होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन है ग्राम पर ML, option B ML पर gram, option C degree centigrade और ऑप्शन डी परसेंटेज। अगर हम देखें एक फॉर्मूला देखें, उस फॉर्मूले को हमें बहुत याद रखना पड़ेगा, हमें अच्छे से ध्यान रखना पड़ेगा कि density, density equal to mass upon volume, ये फॉर्मूला रहता है, एक इंपॉर्टेंट रिलेशन होता है डेंसिटी का मास मास वॉल्यूम से, या कह सकते हैं डेंसिटी, डेंसिटी मास और वॉल्यूम के बीच एक रिलेशन है, इंपॉर्टेंट रिलेशन है, इसको याद रखिएगा। तो यहाँ पर आप इसकी हेल्प से आप क्या निकाल सकते हो, डेंसिटी की यूनिट निकाल सकते हो। तो m is the mass, mass की यूनिट क्या होती है, ग्राम, और v is the capacity, capacity की यूनिट क्या होती है, ml। तो यहाँ पर जो यूनिट निकल के आएगी आपकी डेंसिटी, कोई भी डेंसिटी हो सबकी यूनिट एक जैसी रहेगी। तो यहाँ पर जो यूनिट रहने वाली है इसकी क्या रहने वाली, ग्राम पर एमएल, मतलब करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, A is the right answer. Okay, चलिए तो यहाँ पर एक पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं, ये आपका फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले के बेस पर हम लोगों ने देखा था कि डेंसिटी कैसे फाइंड आउट करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Centistoke is the CGS unit for the following property. Centistoke, yes, अच्छा क्वेश्चन है। Option A surface tension, option B coefficient of viscosity, option C fluidity, option D kinematic viscosity. Yes, तो यहां पर देखिए सरफेस टेंशन की यूनिट डाइन पर सेंटीमीटर होती है, तो सेंटीस्टोक्स तो होगी नहीं। कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी और विस्कोसिटी को ही बोलते हैं। Fluidity is the reciprocal of viscosity. Viscosity की यूनिट अगर हम देखें तो पॉइज या सेंटीपॉइज होती है, लेकिन यहां पर सेंटीस्टोक दिया हुआ है। तो दोस्तों यहां पर करेक्ट आंसर क्या होने वाला है, काइनेमेटिक विस्कोसिटी। इसको याद रखिए, काइनेमेटिक विस्कोसिटी की जो यूनिट होती है वो सेंटीस्टोक या स्टॉक्स होती है। काइनेमेटिक डेंसिटी जो होती है आपकी आ, कह सकते हैं कि विस्कोसिटी और डेंसिटी के बीच में एक रेशियो को डिटरमाइन करती है, मतलब एक रेशियो को एक्सप्रेस करती है। डेंसिटी और विस्कोसिटी में क्या रेशियो रहता है, उस रेशियो को हम काइनेमेटिक विस्कोसिटी के फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं। चलिए काइनेमेटिक विस्कोसिटी राइट आंसर हो गया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर काइनेमेटिक विस्कोसिटी का formula absolute viscosity upon density. ये देखिए रिलेशन है दोनों के बीच में। अगर मान लीजिए सिस्टम की विस्कोसिटी अगर आपको पता हो और विस्कोसिटी पता हो तो उनको अगर आप विस्कोसिटी को डेंसिटी से आप डिवाइड करोगे तो आपको दोस्तों क्या निकल के आ जाएगा, आपके पास काइनेमेटिक विस्कोसिटी निकल के आएगी। तो kinematic viscosity is the ratio of the absolute viscosity upon the density of the material. तो यहाँ पर देख सकते हैं रिलेशन दिया हुआ है, इसको मीटर पर सेकंड के तौर पर भी एक्सप्रेस करते हैं। One stokes equal to ten to the power minus four metre square per second, one centistokes equal to ten to the four, ten to the power minus six metre square per second और one poise equal to one centistoke होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस ये रिलेशन हो गया। अब चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। When a solid form a gel, चलिए क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, इसको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। मान लीजिए एक सॉलिड ने क्या किया, जेल फॉर्मेशन किया, more readily when gently shaken or otherwise sheared than when allowed to form the gel, while the material kept at rest, the phenomena is known as. इसमें क्या किया, जो एक सॉलिड मटेरियल था gel form readily when gently shake, उसको शेक किया, हल्के से शेक किया तो उसने जेल फॉर्मेशन किया, या फिर हम उसको शेयर्ड किया तो उसके क्या कारण क्या हुआ, जेल फॉर्मेशन हुआ। तो इस टाइप के सिस्टम को, इस टाइप के फिनोमेना को क्या बोलते हैं, थिक्सोट्रॉपी, रियोपैक्सी, ठीक है, और निगेटिव थिक्सोट्रॉपी और एंटी थिक्सोट्रॉपी। तो दोस्तों आपको ये याद रखना है कि यहाँ पर यदि मान लीजिए इस तरीके से जेल फॉर्मेशन हो रहा है स्लाइटली शेकिंग, शेकिंग से या फिर क्या बोलते हैं कि शेयरिंग, थोड़ी से थोड़ा बहुत शेयर करने से, तो उस फिनोमेना को बोलते हैं हम रियोपैक्सी। ये हमें याद रखना है दोस्तों। क्या होता है correct answer, rheopexy. Rheopexy is the right answer. चलिए देखते हैं क्या है आंसर, चेक करते हैं करेक्ट आंसर क्या है। जी हाँ, B, rheopexy is the right answer. तो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं रियोपैक्सी का। रियोपैक्सी वो फिनोमेना जिसमें सॉल, सॉल क्या होता है, जेल में ट्रांसफॉर्म होता है more readily rather than keeping a sol at rest. तो ये यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो अगर फिनोमेना के बारे में बात कर रहे हैं तो यहाँ पर, अ, सॉल किससे, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, जेल में कन्वर्ट हो रहा है, सॉल टू जेल। इस फिनोमेना को क्या बोलते हैं, रियोपैक्सी बोलते हैं। और थिक्सोट्रॉपी में क्या होता है कि यहाँ पर, यहाँ पर एक तरीके से जेल जो होता है वो सॉल में कन्वर्ट होता है, then उसके बाद सॉल जेल में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस टाइप की फिनोमेना आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The rise in the tube continue until the upward movement is just balanced by downward force of gravity due to the weight of liquid. This happens in tensiometer, bubble pressure, drop weight method, drop weight and capillary rise. देखिए यहाँ पर ये जो मेथड्स आपको दिखाई दे रही हैं ये सरफेस टेंशन या इंटरफेशियल टेंशन की मेजरमेंट की मेथड होती है। लेकिन यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है उसमें कुछ ऐसा बताया जा रहा है कि यहाँ पर एक कोई अपरेटस है, आर्टिकल है, जिसमें क्या होता है कि आपका जो कह सकते हैं लिक्विड रेज करता है एक पर्टिकुलर लेवल तक, ठीक है, लेकिन थोड़ा ग्रेविटी फोर्स लगती है तो उसके कारण एक पर्टिकुलर लेवल तक ही जाता है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपका जो मटेरियल है, देखिए ट्यूब है, ठीक है, और ट्यूब में जो मटेरियल है वो कंटिन्यू रेज हो रहा है, लेकिन कुछ समय बाद रेज होने के बाद ये बैलेंस हो जाएगा, काउंटर बैलेंस हो जाएगा, किससे? आपके ग्रेविटेशनल फोर्स से। ये जो मूवमेंट है, अपवर्ड मूवमेंट एक लिमिट तक होगा, एक लिमिट तक होगा। ये जो आपका मूवमेंट हो रहा है अपवर्ड मूवमेंट किसका? आपके लिक्विड का, एक लिमिट तक होगा, उसके बाद जस्ट क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, काउंटर बैलेंस हो जाएगा किससे? आपके ग्रेविटेशनल फोर्स से। ये फिनोमेना, ये प्रिंसिपल किस टाइप के आ, कह सकते हैं कि आ, जो मेजरमेंट की मेथड में होता है, किस टाइप के इंटरफेशियल टेंशन या सरफेस टेंशन मेजरमेंट मेथड में होता है। Option A tensiometer, option B bubble pressure, option C drop bed, option D capillary rise. देखिए कैपिलरी राइज मेथड में ये सब कुछ होता है। यहाँ पर आप थोड़ा सा दिमाग लगा दे थोड़ा सा हो जाता है। कैपिलरी, कैपिलरी मतलब ट्यूब में, ट्यूब में ये प्रोसेस हो रही है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि आपका मटेरियल एक लेवल तक रेज कर रहा है, उसके बाद एक स्टॉप हो गया। तो ये किसके कारण हो रहा है? सरफेस टेंशन के कारण हो रहा है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? D, capillary rise method. चलिए इसका पॉसिबल डिस्क्रिप्शन देखते हैं, क्या है इसका पॉसिबल डिस्क्रिप्शन, आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से। तो यहाँ पर एक लिक्विड का आप एक लेवल तक राइज होगा और उसके बाद स्टॉप हो जाएगा, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Multi point viscometer that is determine viscosity. तो यहाँ पर देखिए विस्कोसिटी को डिटरमाइन करने के लिए दो तरह के विस्कोमीटर यूज करते हैं, सिंगल पॉइंट और मल्टी पॉइंट। तो यहाँ पर देखिए चेक करते हैं, ओस्टवाल्ड विस्कोमीटर सिंगल पॉइंट होता है, कैपिलरी विस्कोमीटर सिंगल पॉइंट होता है, falling ball single point viscometer होता है, cup and bob, cone and plate, ये मल्टीपल होते हैं। कौन कौन से होते हैं मल्टीपल, मैं फिर से बोलूंगा, कप एंड बॉब हो गया और दूसरा cone and plate, cone and plate, ये क्या होते हैं? मल्टी पॉइंट विस्कोमीटर होते हैं दोनों के दोनों। ये तीनों, तीनों के तीनों कैसे हैं? सिंगल पॉइंट है। कैसे हैं दोस्तों? Single point. यहां पर हमारे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? मल्टी पॉइंट विस्कोमीटर। यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? D is the right answer. D क्या हो जाएगा? Right answer. तो चलिए राइट आंसर खोजते हैं, क्या है राइट आंसर, क्या है? आरआरबी फार्मासिस्ट एग्जाम का क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं। Yes, D is the right answer. Okay, चलिए ये आपके डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं। सिंगल पॉइंट ओस्टवाल्ड विस्कोमीटर या कैपिलरी विस्कोमीटर और फॉलिंग स्फीयर विस्कोमीटर, ये न्यूटनियन फ्लूइड के लिए एप्लीकेबल होते हैं। Cup and bob and cone and plate viscometer non Newtonian fluid के लिए एप्लीकेबल होते हैं। और साथ ही साथ क्या होता है, मल्टी पॉइंट विस्कोमीटर होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। To study the stress and rate of shear, the phenomena of converting gel to sol is known as gel to sol convert. ठीक है, plastic flow, pseudo plastic flow, thixotropic flow और डायलेटेंट फ्लो। दोस्तों यहाँ पर जेल किसमें कन्वर्ट हो रहा है? सॉल में कन्वर्ट हो रहा है। जेल से सॉल में फिनोमेना कन्वर्ट हो रही है। प्लास्टिक, सूडो प्लास्टिक और डायलेटेंट फ्लो में इस तरीके का मैकेनिज्म देखने को नहीं मिलती। ये केवल किसमें मिलती है? अगर देखें, बात करें स्पेशली स्पेशली बात करें तो किसमें थिक्सोट्रोपिक फिनोमेना होती है। कौन सी होती है? थिक्सोट्रोपिक फिनोमेना। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी, थिक्सोट्रोपिक फिनोमेना। चलिए यहाँ पर देखते हैं पॉसिबल डिस्क्रिप्शन क्या है। थिक्सोट्रोपी का मतलब क्या होता है? एट रेस्ट कंडीशन में आपका जो मटेरियल है एक रिजिड जेल के जैसा दिखाई देगा, लेकिन जैसे ही आपने शेयर स्ट्रेस अप्लाई किया, इसके जो कॉन्टेक्ट पॉइंट्स हैं, या कह सकते हैं कि आपकी बॉन्डिंग है वो ब्रेक हो जाती है और सॉल में कन्वर्ट हो जाता है, जेल से सॉल में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन कुछ देर रख देने के बाद दोबारा से सॉल से जेल में कन्वर्ट हो जाएगा। Pseudoplastic flow, plastic flow, dilatant flow, ये non Newtonian time independent flow होते हैं, non Newtonian time, time independent flow होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं, आगे बढ़े चलते हैं। 2979 question, which of the following method is used to determine the flow property of powder? Flow property of powder, angle of repose, sedimentation, deflocculation, none of the above. देखिए डिफ्लोकुलेशन तो होता नहीं है, सेडिमेंटेशन से हम पार्टिकल साइज डिटरमाइन करते हैं, लेकिन यहां पर क्वेश्चन में पूछा गया है फ्लो प्रॉपर्टी। फ्लो प्रॉपर्टी को मेजर करने के लिए आप क्या यूज करोगे? फ्लो प्रॉपर्टी को मेजर करने के लिए आप दोस्तों यहां पर क्या यूज करोगे? Angle of repose. Angle of repose के अलावा और भी मेथड रहती है, जैसे आपका कार्स इंडेक्स और हाउसनर रेशियो। कार्स इंडेक्स और हाउसनर रेशियो, ये मेथड भी होती है जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, आ, हमारी फ्लो प्रॉपर्टी को डिटरमाइन करते हैं। और एक चीज और बताना चाहूंगा कि एंगल ऑफ रिपोज की वैल्यू जितनी लोअर होती है, जितनी कम होती है, एंगल ऑफ रिपोज की वैल्यू जितनी कम होती है, आपकी अगर बात करें फ्लो प्रॉपर्टी उतनी ही बेटर होती है। तो एंगल ऑफ रिपोज की वैल्यू जितनी कम होगी फ्लो प्रॉपर्टी उतनी बेस्ट होगी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए, एंगल ऑफ रिपोज। चलिए आगे बढ़ते हैं, करेक्ट आंसर ए। चलिए पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं एंगल ऑफ रिपोज के बेस पर क्राइटेरिया। तो यहाँ पर देखिए कुछ वैल्यूज दी गई हैं, आप देख सकते हैं फार्मूला एंगल ऑफ रिपोज का, theta equal to tan inverse H upon R, H is the height of pile और R is the radius of pile. यहाँ पर क्या होता है, इस मेथड में क्या होता है कि हम, अ, एंगल ऑफ रिपोज को मेजर करने के लिए बहुत सारी मेथड होती है, लेकिन इसमें फिक्स फनल कॉन मेथड होती है। तो उसमें क्या होता है कि अगर उस मेथड के बारे में बात करें तो इस तरीके से पाइल बनता है, ठीक है, और भी मेथड्स में पाइल बनते हैं। और इस पाइल को अगर डिस्क्रिप्शन देखें तो इस तरीके से हम बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये पाइल की हाइट हो गई और ये रेडियस हो गई, उनके बीच जो मैक्सिमम कॉन्टैक्ट होता है थीटा, इसको एंगल ऑफ रिपोज बोलते हैं। थीटा की वैल्यू जितनी कम होती है आपका, आपका फ्लो प्रॉपर्टी उतनी ही अच्छी होती है। अगर हम यहाँ पर देखें 25 से 30 पर एक्सीलेंट फ्लो मिलेगा, 31 से 35 गुड फ्लो मिलेगा, 36 से 40 पर फेयर, 41 से 45 पर पॉसिबल। ये डिग्री में याद रखना, एंगल ऑफ रिपोज किसमें है, सभी के सभी डिग्री में, इसको याद रखना है। किसमें दोस्तों, डिग्री में। तो 41 से 45 पॉसिबल, 46 से 55 पुअर, 56 से 65 वेरी पुअर और मोर देन 60 Six, very very poor. तो यहाँ पर ये थीटा की जो वैल्यू दिख रही है एंगल ऑफ रिपोज है, R is the radius of the base of pile, ये आपका रेडियस हो गया, और ये आपका हाइट ऑफ पाइल, ये हाइट ऑफ पाइल होगा। इनके बीच जो एंगल है उसको क्या बोलते हैं हम, एंगल ऑफ रिपोज के नाम से जानते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन तो हो गया, अच्छे से आपको कवर हो गया होगा। एंगल ऑफ रिपोज से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा डेफिनेटली आपसे बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। HLB system use to classify surfactant, preservative, antioxidant, sequestering agent. देखिए जो सर्फ, जो आपका एचएलबी सिस्टम, सबसे पहले हम इसका फुल फॉर्म देखते हैं। एचएलबी का फुल फॉर्म क्या होता है? हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस। यस, क्या बोलते हैं इसको? हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस। मतलब एक ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें हाइड्रोफिलिक पार्ट और लिपोफिलिक पार्ट दोनों हो और उनके बीच बैलेंसिंग क्या है, कौन सा पार्ट ज्यादा डोमिनेट कर रहा है, कौन सा पार्ट, अ, कम डोमिनेट कर रहा है, तो उसके हिसाब से एक स्केल, बैलेंसिंग स्केल दी गई, उसको बोलते हैं हाइड्रोफिलिक लाइपोफिलिक बैलेंस। तो यस, इनमें से अगर देखें तो कौन सा मॉलिक्यूल है तो इस तरीके का नेचर रखता है, तो आपका सरफेक्टेंट रखता है। हालांकि कुछ प्रिजर्वेटिव भी रखते हैं, लेकिन सरफेक्टेंट इस तरीके का बिहेवियर रखता है। इसमें क्या होता है, एक पोलर हेड होता है, आपने देखा होगा, और दूसरा आपका नॉन पोलर टेल होता है। क्या होता है? नॉन पोलर टेल। तो polar head and non polar tail होती है। ये आपका हाइड्रोफिलिक रीजन, हाइड्रोफिलिक रीजन होता है और ये आपका लिपोफिलिक रीजन होता है। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो, जो आपका एचएलबी का मतलब वो तो क्लियर हो गया कि हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस, अ, जो वाले, जो मतलब हाइड्रोफिलिक और लिपोफिलिक पार्ट रखने वाले जो सब्सटेंस होते हैं उनमें ये सिस्टम होगा। तो वो, वो, अ, मटेरियल कौन है आपका? सरफेक्टेंट होता है। तो करेक्ट आंसर तो सरफेक्टेंट हो गया, लेकिन इसके बारे में थोड़ा सा और बताने जा रहा हूं कि जो एचएलबी स्केल जो दी गई, ग्रिफिन ने इसको प्रपोज्ड किया था और इसमें शुरुआत में केवल और केवल नॉन आयनिक सरफेक्टेंट को रखा गया था। मतलब जो आपने जो चेन, जो आपका सिस्टम बना था, एचएलबी स्केल सिस्टम बना था, उसमें केवल नॉन आयनिक सरफेक्टेंट को इनकॉर्पोरेट किया गया था। अकॉर्डिंग टू एचएलबी वैल्यू, जो लो एचएलबी वैल्यू वाले सरफेक्टेंट होते हैं वो लिपोफिलिक कैरेक्टर के होते हैं और हाई सरफ-, हाई एचएलबी वैल्यू वाले सरफेक्टेंट जो होते हैं वो हाइड्रोफिलिक कैरेक्टर के होते हैं। और इसके बेस पर, एचएलबी के बेस पर हमने कंपोनेंट को अलग-अलग प्रॉपर्टी असाइन की, जैसे anti foaming agent, O W emulsifier, W emulsifier, wetting agent, detergent और सॉल्युबलाइजिंग एजेंट। तो दोस्तों यहाँ पर आंसर क्या है? ए, सरफेक्टेंट। चलिए तो ये एचएलबी स्केल हम देख लेते हैं, यहाँ पर पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आपके सामने है। देखिए तो ये देखिए यहाँ पर एचएलबी स्केल को आपने, अ, वन टू एटीन तक दिया है। वैसे बेसिकली अगर देखें तो one two three anti foaming, three to six W emulsifying agent, seven to nine wetting agent, eight to sixteen W O W emulsifying, thirteen to fifteen detergent और फिफ्टीन टू एटीन है जो आपके सोल्युबलाइजिंग एजेंट है। चलिए इसको याद रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं। The temperature dependent and the theory viscosity, the temperature dependence and the theory viscosity are expressed by the following in Stern Volmer equation, Arrhenius equation of chemical kinetics, Higuchi equation, Gibbs equation. ये क्वेश्चन थोड़ा सा ऐसा लगता है बड़ा टफ क्वेश्चन होगा और आप इसमें कोई भी ऑप्शन सोच सकते हो, लेकिन ये बी ऑप्शन नहीं सोचोगे। क्यों नहीं सोचोगे बी ऑप्शन? बी ऑप्शन मतलब आपका केमिकल काइनेटिक्स से लिया गया, ड्रग डिग्रेडेशन है, ड्रग स्टेबिलिटी के बारे में बता रहा है। लेकिन दोस्तों मैं आपको जानकर हैरानी होगी कि इस क्वेश्चन का जो आंसर है यही आंसर है कि आर्हेनियस इक्वेशन, इसमें हम टेम्परेचर डिपेंडेंस मतलब विस्कोसिटी के ऊपर टेम्परेचर का क्या इंपैक्ट होता है उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम आर्हेनियस इक्वेशन उसको यूटिलाइज करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? B, Arrhenius equation. Yes, B is the right answer. तो हम देख सकते हैं यहाँ पर ये आर्हेनियस इक्वेशन है। तो आपको पता है कि विस्कोसिटी के बारे में अगर बात करें तो दो टाइप के फ्लूइड होते हैं, एक गैस और दूसरा लिक्विड। गैसेस की विस्कोसिटी टेम्परेचर बढ़ाने पर बढ़ जाती है, क्योंकि क्या होता है कि टेम्परेचर इंक्रीज कर देने से गैसेस के मॉलिक्यूल पास पास आ जाते हैं, तो विस्कोसिटी ऑब्वियसली बात है बढ़ जाएगी। लेकिन लिक्विड के बारे में बात करें तो टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो बॉन्डिंग टूटती है, मॉलिक्यूल दूर दूर जाता है, तो यहाँ पर क्या होगा, विस्कोसिटी डिक्रीज हो जाएगी। तो गैसेस की देखिए टेम्परेचर अगर इंक्रीज करें, हम देखें इसको ओवरऑल, अगर इसका इस इक्वेशन की ओवरऑल मतलब देखें कि यूटिलिटी क्या है, टेम्परेचर अगर इंक्रीज कर देते हैं तो गैसेस के केस में, गैसेस के केस में विस्कोसिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। वहीं लिक्विड के केस में अगर हम बात करें तो विस्कोसिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर बॉन्डिंग स्टेब्लिश हो रही है, यहाँ पर बॉन्डिंग बिखर रही है। तो कुल मिलाकर ये पूरा खेल जो विस्कोसिटी का पूरा खेल होता है वो डिपेंड करता है बॉन्डिंग के ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इक्वेशन आपका eta equal to A to the power E V R T, R is the gas gas constant, R T is the absolute temperature, E V is the activation energy, E exponential है, ये कांस्टेंट है, और ईटा आपकी विस्कोसिटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए, जो बच्चे चाहते हैं कि ESIC PHARMACIST exam की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उनके लिए हमारे पास फ्री बैच भी अवेलेबल है ESIC PHARMACIST के लिए, जिसमें आप पा सकते हैं हमारा पूरा कोर्स और साथ ही साथ एक्टिव इफिशिएंट लर्निंग। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, बड़ा सिंपल सी चीज़ है, आपको जीडीसी, आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाकर GDC CLASSES APP download करनी पड़ेगी और फिर उसके बाद प्रॉपर इसको इंस्टॉल करके रजिस्टर करके आपको बैच में विजिट करना है। विजिट में, बैच में विजिट करने के बाद आपको प्लस का बटन मिलेगा, उसको क्लिक करना है। उसके बाद आपको बैच कोड का ऑप्शन आएगा, आपको ESIC 2023 बैच कोड उसमें पुट करना है। तो इसके बाद आपकी क्लासेस शुरू हो जाएँगी और आप अपनी तैयारी को एक नया स्वरूप दे सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
The liquid drops or gas bubbles are always spherical due to volume tension, surface tension, gravitational force, magnitude force. तो दोस्तों ये बड़ा अच्छी अच्छा क्वेश्चन है, जनरल क्वेश्चन ही पूछा जाता है। अगर जनरल नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलें तो हम देखते हैं कि जो हमारा ड्रॉप रहता है, वाटर ड्रॉप रहता है, गैस बबल रहता है, वो स्फेरिकल ही होता है। ऐसा फ्लैट इस टाइप का रेक्टेंगल या स्क्वायर इस टाइप का नहीं होता। स्फेरिकल क्यों होता है? तो स्फेरिकल होने के पीछे सबसे बड़ा कारण होता है सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन के कारण जो मॉलिक्यूल होता है, मॉलिक्यूल क्या होता है आपका, जो, जो आपकी जैसे ड्रॉप है, ये maximum area, sorry minimum area घेरने की कोशिश करती है, मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट होने का कोशिश करती है। सरफेस टेंशन के कारण आपकी ड्रॉपलेट जो होती है वो कॉन्ट्रैक्ट होने की कोशिश करती है। कॉन्ट्रैक्ट होने का रीजन क्या है कि इससे क्या होगा, मिनिमम, मिनिमम एरिया, ठीक है, मतलब कह सकते हैं कि मिनिमम एरिया ऑक्यूपाइड करने की कोशिश करती है। मैक्सिमम से मिनिमम की सोचती है कि स्टेबिलिटी आ जाए, इससे मिनिमम एरिया ऑक्यूपाई करेगी तो इससे स्टेबिलिटी आएगी। तो इसके लिए क्या करती है कि इसके अंदर से कोहेसिव फोर्स लगते हैं, इसके कारण क्या होता है, सरफेस के मॉलिक्यूल अंदर की तरफ पुल होते हैं और पूरी सरफेस के मॉलिक्यूल पुल होते हैं, जिसके कारण आपकी पूरी जो, अ, कह सकते हैं जो बबल है या लिक्विड ड्रॉप है वो कैसी हो जाती है, स्फेरिकल हो जाती है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, बी, सरफेस टेंशन। ओके, चलिए, तो B is the right answer. Next question की तरफ चलते हैं। उससे पहले ये डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं यहाँ पर, इस तरीके से सरफेस टेंशन के कारण कोई भी वाटर ड्रॉप या बबल्स या कोई बारिश की बूंद भी क्या होती है कि आपका स्फेरिकल शेप लेने की कोशिश करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपका एचएलबी स्केल से लिया गया है। W emulsifier, water in oil emulsifier have HLB scale value are 1 2 3, 3 2 6, 7 2 9 और 13 टू 16। जैसे कि मैंने जैसे आपको दोस्तों एचएलबी स्केल का डिस्क्रिप्शन बताया था, तो उसमें बताया था कि जो आपकी, अ, लो एचएलबी वैल्यू वाले सर्फेक्टेंट होते हैं वो किसका काम करते हैं, आपका लिपोफिलिक, अ, कह सकते हैं कि लिपोफिलिक सब्सटेंस जैसा काम करते हैं, मतलब उनका लिपोफिलिक नेचर का हो, लिपोफिलिक नेचर का होता, लिपोफिलिक नेचर होता है, लिपोफिलिक नेचर के होते हैं। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज क्या देखिए, W emulsifier, emulsifier, sorry W emulsion है, क्या है, डब्ल्यू इमल्शन है। तो इसमें ऑयल कंटेंट ज्यादा है, जो ऑयल पार्ट है मोर है, और वाटर पार्ट क्या है, लेस है। वाटर पार्ट क्या है इसमें, लेस है। More oil part less water part, water part कम है, ऑयल पार्ट ज्यादा है। तो यदि हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर दो ऑप्शन है, दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं कि जिसमें एचएलबी, अ, कम एचएलबी वैल्यू वाले सब्सटेंस यूटिलाइज हो सकते हैं, 1 2 3, 3 2 6, ठीक है। ये थोड़ा सा, अ, ये थोड़ा सा ज्यादा हो गया और ये सबसे ज्यादा हो गया। तो हम यहाँ पर देखते हैं क्या पॉसिबल आंसर हो सकता है। पहले हमें एचएलबी स्केल को रिकॉल करना पड़ेगा। 1 2 3 वाले क्या होते हैं, एंटी फॉर्मिंग एजेंट होते हैं। क्या होते हैं, anti forming agent. 1 2 3 HLB scale वाले क्या होते हैं, anti forming agent. 7 to 9 वाले क्या होते हैं दोस्तों, वेटिंग एजेंट होते हैं। क्या होते हैं, वेटिंग एजेंट। थोड़ा सा और आगे चलें, 13 टू 16 वाले क्या होते हैं, डिटर्जेंट होते हैं।
तो यहाँ पर क्या बचता है, एक ही ऑप्शन बचता है, three to six. Three to six वाले O W, sorry, W O emulsifier जो सर्फेक्टेंट होते हैं, ऐसे, ऐसे सर्फेक्टेंट जिनकी H L E value three to six के बीच में होती है वो डब्ल्यू ओ इमल्सीफायर का काम करते हैं। और ऐसे, ऐसे इमल्सीफायर जिनकी एच, अ, अ, इमल्सीफायर जिनकी H L E value eight to sixteen होती है वो ओ डब्ल्यू इमल्सीफायर का काम करते हैं। दोस्तों इसको याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है आपके एग्जाम में। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, B is the right answer. Yes, तो देखिए पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है इसका, जो हो सकता है, तो जो हम लोगों ने काफी पहले डिस्कस किया, ग्रिफिन ने 1949 में इसको, अ, डेमोन्स्ट्रेट किया था और नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट के लिए स्केल को डेवलप किया था। शुरुआत में इसमें 1 से लेकर 18 तक, 1 से लेकर 18 तक इस स्केल को दिया गया था और उसमें केवल नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट रखे गए थे, लेकिन आजकल आयनिक, अ, कैटायनिक, एनायनिक सभी टाइप के सर्फेक्टेंट को इसको इनकॉर्पोरेट कर दिया गया और ये एक्सटेंडेड हो चुकी है 40 तक। सबसे ज्यादा एच एल ई वैल्यू होती है आपकी एस एल एस की 40। चलिए next question, which of the following instrument use to determine the surface area and pore structure. Surface area और पोर स्ट्रक्चर को डिटरमाइन करने के लिए देखिए कीवर्ड हमारे पास क्या है, सरफेस एरिया, पोर स्ट्रक्चर। तो काउंटर काउंटर मेथड से पार्टिकल साइज डिटरमाइन करते हो आप, ये वास्तविकता में से पार्टिकल वॉल्यूम डिटरमाइन होता है, फिर उससे इनडायरेक्टली पार्टिकल साइज होता है। एंडरसन पिपेट अपरेटस से आप पार्टिकल साइज डिटरमाइन करते हो, ऑप्टिकल माइक्रोस्कोपी से पार्टिकल साइज डिटरमाइन करते हो। तो यहाँ तो ए होगा नहीं, बी होगा नहीं, डी होगा नहीं, तो करेक्ट क्या बचता हमारे पास, सी, क्वांटासॉर्ब। क्वांटासॉर्ब से हम सरफेस एरिया डिटरमाइन करते हैं। क्या यूज, अ, क्या करते हैं क्वांटासॉर्ब से, अ, सरफेस एरिया। इसके अलावा एक फिशर सबसीव साइजर एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उससे भी सरफेस एरिया डिटरमाइन किया जाता है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में वो नहीं है, ऑप्शन में यहाँ पर सी क्वांटासॉर्ब है, तो करेक्ट आंसर आप सी लगा दीजिए, क्वांटासॉर्ब। चलिए C is the right answer. ये इसका पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या है इसका एक्सप्लेनेशन। तो सरफेस एरिया मेजरमेंट करने के लिए, ठीक है, अ, आपका नाइट्रोजन एब्जॉर्प्शन मेथड आप यूज कर, दो तरह की मेथड होती है, गैस एब्जॉर्प्शन मेथड होती है और एक, अ, अ, गैस एब्जॉर्प्शन मेथड होती है और दूसरा एयर परमेबिलिटी मेथड होती है। दो मेथड होती है, इनको हम यूज करते हैं। कौन कौन सी, गैस एड्जॉर्प्शन मेथड और एयर परमेबिलिटी मेथड। ये आपकी गैस एड्जॉर्प्शन मेथड है जिसमें बीट इक्वेशन यूटिलाइज करते हैं, ब्रूनर इमेट टेलर इक्वेशन और क्वांटासॉर्ब इसमें इंस्ट्रूमेंट होता है और इसमें डिटेक्टर जो होता है थर्मल कंडक्टिविटी डिटेक्टर हम लोग यूज करते हैं। दूसरा आपका एयर परमेबिलिटी मेथड है, उसमें पॉइजलिस इक्वेशन और कोजिनी कार्बन इक्वेशन यूज करते हैं, फिशर सबसीव साइजर इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं और यहाँ पर डिटेक्टर जो होता है वाटर मोनोमीटर होता है। याद रखिएगा इन चीजों को, इंपॉर्टेंट है। चलिए, the temperature H which the solubility of the surfactant is equal to the CMC.
यस, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि वह टेम्परेचर बताइए जिस पर आपकी सर्फेक्टेंट की सॉल्युबिलिटी सीएमसी मतलब क्रिटिकल माइसेलर कंसंट्रेशन के बराबर होती है। तो मतलब यहाँ पर टेम्परेचर पूछा गया क्वेश्चन में, देखिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, टेम्परेचर। बच्चे क्या करते हैं, फट से ये आंसर लगा देते हैं, सीएमसी दिखा मतलब सीएमसी मतलब क्रिटिकल माइसेलर कंसंट्रेशन। दोस्तों यहाँ पर क्रिटिकल माइसेलर कंसंट्रेशन का फुल फॉर्म नहीं पूछा गया है, सीएमसी, सीएमसी का फुल फॉर्म नहीं पूछा गया है, क्रिटिकल माइसेलर कंसंट्रेशन होता है। यहाँ पर टेम्परेचर पूछा गया है और वह टेम्परेचर जिस पर आपके सर्फेक्टेंट की सॉल्युबिलिटी सीएमसी के बराबर होती है, मतलब वह पॉइंट जिस पर आपका, आपका क्या कह सकते हैं कि, आ, स-, आ, माइसेल्स फॉर्मेशन शुरू होता है, वह टेम्परेचर जिस पर माइसेल फॉर्मेशन शुरू होता है। तो ऑप्शन ए तो कंसंट्रेशन है, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी और option D. Option B Krafft point, option C cloud point, option D solubilisation. Solubilisation तो आपका सॉल्युबलाइजेशन मतलब माइसेल्स की हेल्प से हम ड्रग की सॉल्युबिलिटी को इंक्रीज करते हैं तो सॉल्युबलाइजेशन बोलते हैं। तो ए और डी पॉइंट तो होगा नहीं। अब हमारा, हमारा पॉइंट रुक जाता है, दो चीजों में रुक जाता है। पॉइंट मतलब टेम्परेचर, कोई भी पॉइंट जब वर्ड आता है तो वो टेम्परेचर होता है यूजुअली। तो यहाँ पर दो पॉइंट आते हैं, एक क्राफ्ट पॉइंट और क्लाउड पॉइंट। तो क्राफ्ट पॉइंट वह पॉइंट होता है जिस पर आपका क्रिटिकल माइसेलर कंसंट्रेशन आता है और माइसेल्स फॉर्मेशन स्टार्ट होता है। तो क्राफ्ट पॉइंट वह टेम्परेचर होता है जिस पर आपके माइसेल्स फॉर्मेशन स्टार्ट होता है। Temperature at which formation of micelles initiate, वह टेम्परेचर जिस पर माइसेल फॉर्मेशन शुरू होते हैं उसको बोलते हैं क्राफ्ट पॉइंट। क्राफ्ट मतलब एक तरीके से अगर साइंटिस्ट के नाम पर लिया गया क्राफ्ट पॉइंट, लेकिन क्राफ्ट का मतलब होता है बनना। तो माइसेल्स फॉर्मेशन स्टार्ट होने, अ, हो गए हैं। ऐसे आपने देखा होगा माइसेल्स क्या होते हैं, एग्रीगेट ऑफ सर्फेक्टेंट होते हैं, जो एक डेफिनेट कंसंट्रेशन पर होता है। एग्रीगेशन जो होता है एक डेफिनेट कंसंट्रेशन पर होता है, उस डेफिनेट कंसंट्रेशन को बोलते हैं क्रिटिकल माइसेलर कंसंट्रेशन, और इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं माइसेल। और जिस, जिस टेम्परेचर पर होता है उसको बोलते हैं क्राफ्ट पॉइंट। तो क्राफ्ट पॉइंट की एक डेफिनेशन ये होगी कि वह टेम्परेचर जिस पर माइसेल फॉर्मेशन स्टार्ट होता है, या फिर क्राफ्ट पॉइंट की एक और डेफिनेशन होती है जिस पर आपके सर्फेक्टेंट की सॉल्युबिलिटी सीएमसी के बराबर होती है, क्योंकि जब सॉल्युबलाइज होगा तभी माइसेल्स फॉर्मेशन स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर जो डेफिनेशन, एक दूसरी डेफिनेशन से लिया गया question, solubility of surfactant is equal to CMC. Surfactant की जो सॉल्युबिलिटी है, solubility of surfactant is equal to CMC. तो इस कंडीशन को बोलते हैं, इस टेम्परेचर को बोलते हैं, इस टेम्परेचर को अगर आप बात करें तो क्या बोलते हैं हम, इस टेम्परेचर को क्राफ्ट पॉइंट बोलते हैं। क्लाउड पॉइंट क्या होगा, आपके दिमाग में ये भी चल रहा होगा क्लाउड पॉइंट क्या होता है। तो क्लाउड पॉइंट वह टेम्परेचर होता है जिस पर माइसेल्स बिखर जाते हैं, टूट जाते हैं, क्लाउडीनेस आ जाती है, इसलिए सी तो आंसर होगा नहीं, करेक्ट आंसर क्या होगा, बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। B is the right answer. ये इसका पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं। तो क्लाउड पॉइंट का मतलब क्या होता है और क्राफ्ट पॉइंट का मतलब क्या होता है मैंने आपको बता चुका हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following is not a fundamental properties? इनमें से कौन सी फंडामेंटल प्रॉपर्टी नहीं है? Surface area, particle size, particle number और पार्टिकल वॉल्यूम। देखिए दो टाइप की प्रॉपर्टी होती है किसी पार्टिकल की, एक फंडामेंटल और दूसरी ड्राइव प्रॉपर्टी। फंडामेंटल प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो उसमें सरफेस एरिया होता है, पार्टिकल साइज, पार्टिकल नंबर और पार्टिकल शेप, ये सब फंडामेंटल में आती है। वहीं ड्राई प्रॉपर्टी में बात करें तो volume, density, bulkiness, porosity, porosity and void space और फ्लो प्रॉपर्टी, ये सब क्या आती है आपकी डिराइव्ड प्रॉपर्टी में आती है। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया कि नॉट अ फंडामेंटल प्रॉपर्टी, तो सरफेस एरिया फंडामेंटल है, पार्टिकल साइज फंडामेंटल है, पार्टिकल नंबर फंडामेंटल है, पार्टिकल वॉल्यूम है वो फंडामेंटल नहीं है, वो कैसी है आपकी डिराइव्ड प्रॉपर्टी है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी। चलिए D is the right answer. इसका पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं यहां पर, ठीक है। चलिए, According to which law at absolute zero temperature the entropy of a perfectly crystalline substance is taken as a zero? Yes, first law, second law, third law, zero law. तो देखिए थर्मोडायनेमिक्स के बेसिकली थ्री लॉज होते हैं, लेकिन एक जीरोथ लॉ और इनकॉर्पोरेट कर दिया गया। लेकिन यहाँ पर बताना चाहूंगा जीरोथ लॉ आंसर नहीं है। ये स्टेटमेंट जो दिया गया वो थर्ड लॉ का स्टेटमेंट है। थर्ड लॉ का स्टेटमेंट ये कहता है कि एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर किसी परफेक्टली क्रिस्टलाइन सब्सटेंस की जो एंट्रोपी होती है, entropy of the perfect crystalline substance, किसी क्रिस्टलाइन सब्सटेंस की जो एंट्रोपी होगी, क्रिस्टलाइन सब्सटेंस की जो एंट्रोपी होगी कितने, zero, absolute zero temperature crystalline substance की जो एंट्रोपी होगी, एंट्रोपी कितने टेम्परेचर पर, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर कितनी होगी, आ, कितनी होगी, जीरो होगी। मतलब entropy zero at zero zero, zero degree, zero degree centigrade temperature, absolute zero temperature पर जीरो एंट्रोपी होगी किसकी, परफेक्टली क्रिस्टलाइन सब्सटेंस की। ये कहता है थर्ड लॉ। ये क्या कहता है कि कौन बोलता है, थर्ड लॉ। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, C. C is the right answer, third law. Yes, तो देख सकते हैं आप यहां पर पॉसिबल डिस्क्रिप्शन। ये फर्स्ट लॉ काफी इंपॉर्टेंट, काफी पॉपुलर है। Energy neither created nor destroy, converted into the one form to another form. Second law कहता है the state of entropy of the entire universe as an isolated system will always increase over time. किसी, आ, किसी एंटायर यूनिवर्स की state of entropy, entire universe की जो एंट्रोपी होती है जब वो एक आइसोलेटेड सिस्टम के जैसे होता है हमेशा इंक्रीज होती रहती है। और जीरोथ लॉ क्या आता है, यदि दो बॉडी आपस में थर्मली इक्विलिब्रियम स्टेट में है, ठीक है, तो अगर तीसरी बॉडी, तीसरी बॉडी के साथ उनमें से कोई भी एक बॉडी इक्विलिब्रियम है तो वे सभी के सभी आपस में इक्विलिब्रियम में हो जाएँगे, उसको बोलते हैं जीरोथ लॉ। चलिए आगे चलते हैं। If the Carr's index of a powder, powder is 10%, the type of powder flow, poor flow, very poor flow, excellent flow, good flow. देखिए कार्स इंडेक्स जो होता है आपके एक तरीके से बोले तो आपका फ्लो प्रॉपर्टी मेजरमेंट की इनडायरेक्ट मेथड होती है, और इसमें क्या होता है, हम बल्क डेंसिटी मेजरमेंट के बेस पर कह सकते हैं कि, अ, पोर डेंसिटी टैप डेंसिटी का यूज करके बल्क डेंसिटी मेजरमेंट की मेथड होती है। तो बल्क डेंसिटी, पोर डेंसिटी और टैप डेंसिटी, अ, आप मैथ-, अ, जो कह सकते हैं मेजरमेंट यूज करके आप इसको फाइंड आउट करते हो, और इसकी वैल्यू जितनी कम होती है उतना अच्छा फ्लो होता है। तो यहाँ पर देखें वैल्यू कितनी दी गई, 10%। क्वेश्चन में क्या दिया गया, वैल्यू 10% दी गई। 10% वैल्यू मतलब इसका मतलब कहने का मतलब है कि कहीं ना कहीं वैल्यू बहुत कम है, तो मतलब एक्सीलेंट फ्लो होगा। लेकिन आपको ये टेबल याद रखनी है दोस्तों, आपको ये टेबल याद रखनी है कि आपका एक्सीलेंट फ्लो कितने पर होता है, गुड कितने पर होता है, पुअर कितने पर होता है, एक्सीलेंट कितने पर होता है। तो यहाँ पर जो एक्सीलेंट फ्लो जो होता है 5 टू 15% पर होता है। कुछ बुक्स में इक्वल टू और लेस देन 10% भी दिया गया है, कुछ बुक्स में आपका 5 टू 15 भी दिया हुआ, कुछ भी दिया हुआ, लेकिन एक्सीलेंट आंसर आएगा। चलिए एक्सीलेंट आंसर, और ये टेबल आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो 5 टू 15 पर एक्सीलेंट, वन ट्वेल्व टू 16 पर पुअर, 18 टू 21 पर, सॉरी पुअर नहीं होगा यहाँ पर, गुड होगा। यहाँ पर करेक्ट करता हूँ, यहाँ पर क्या होगा, गुड होगा। और ये eight, 18 to 21 fair passable, 23 25 poor, 33 to thirty, 38 very poor और मोर देन 40 वेरी वेरी पुअर। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following instrument used for the measurement of surface tension? Surface tension को मेजरमेंट के लिए कौन सी मेथड यूज करते हैं? Steglometer, Donoghue tensiometer, Anderson pipette apparatus. देखिए दोस्तों, एंडरसन पिपेट अपरेटस होता है आपका सेडिमेंटेशन मेथड के ऊपर बेस्ड रहता है और उससे पार्टिकल का साइज, पार्टिकल साइज या पार्टिकल कह सकते हैं रेडियस और पार्टिकल नंबर डिटरमाइन करते हैं, पार्टिकल, अ, कह सकते हैं size and size distribution determine करते हैं। एंडर, एंडरसन पिपेट अपरेटस की हेल्प से हम लोग दोस्तों क्या करते हैं, size and size distribution determine करते हैं। किससे? एंडरसन पिपेट मेथड से। तो यहाँ पर दो ऑप्शन बचते हैं, स्टेगलोमीटर और डोनो, डोनो, डोनो टेंसियोमीटर। ये दोनों जो मेथड आप देख रहे हैं, स्टेगलोमीटर और डोनॉय टेंसियोमीटर, ये दोनों की दोनों मेथड जो होती है इससे आप सरफेस टेंशन को मेजर करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, D, both A and B, D is the right answer. D क्या हो जाएगा दोस्तों, करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर बड़ा अच्छा क्वेश्चन है जो दोस्तों आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन को, और इस क्वेश्चन को हमें ध्यान रखना है, ध्यान रखना है इस क्वेश्चन को, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन बहुत देखे गए हैं एग्जाम में, इसलिए हमें इसको देखना है। चलिए आंसर देख लेते हैं क्या है आंसर। करेक्ट आंसर डी है। और इसके अलावा और भी बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिनकी हेल्प से हम क्या करते हैं, सरफेस टेंशन और, अ, इंटरफेशियल टेंशन मेजर करते हैं, जिसमें से अपना सर, आपका कैपिलरी डाइस मेथड हो गया, drop weight drop counter method हो गए, विलहेमी प्लेट मेथड हो गया, सजाइल ड्रॉप मेथड हो गया, पेंडेंट ड्रॉप मेथड हो गया। ये सब क्या सरफेस टेंशन मेजरमेंट करने की मेथड है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Downward creaming generally result in which type of emulsion? W O, O W, both A and B, none of the above. तो दोस्तों यहाँ पर ये जो क्रीमिंग होती है, एक क्रीमिंग एक प्रॉब्लम भी होती है इमल्शन के लिए, एक आइडेंटिफिकेशन टेस्ट भी होता है। तो यहाँ पर देखिएगा, इसमें यहाँ पर क्रीमिंग में बेसिकली क्या होता है कि इंटरनल फेज जो ड्रॉपलेट्स रहती हैं, क्या होती है, इंटरनल फेज ड्रॉपलेट्स रहती हैं, वो मूव करती हैं either in the upward direction और इन दी डाउनवर्ड डायरेक्शन। और ये मूवमेंट जो होता है, ये जो मूवमेंट होता है वो डिपेंड करता है डेंसिटी के ऊपर। जैसे आपने देखा ऑयल की डेंसिटी कम होती है एज कंपेयर टू वाटर, तो ऑयल हमेशा किसकी तरफ मूव करेगा, ऊपर की तरफ मूव करेगा, और वाटर किसकी तरफ, नीचे की तरफ मूव करेगा। तो यहाँ पर मूवमेंट किसका होगा, इंटरनल फेज ग्लोब्यूल्स का। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया किसका, किसका, डाउनवर्ड क्रीमिंग। तो देखिए डाउनवर्ड क्रीमिंग में कौन मूव करेगा, कौन मूव करेगा, वाटर मूव करेगा, क्योंकि वाटर की डेंसिटी कम ज्यादा होती है तो वाटर नीचे की तरफ मूव करेगा। तो मतलब वाटर इंटरनल फेज होगा और ऑयल एक्सटर्नल फेज होगा। अपवर्ड क्रीमिंग में यदि हम बात करें तो कौन मूव करेगा, ऑयल मूव करेगा, मतलब ऑयल इंटरनल फेज होगा क्योंकि इसकी डेंसिटी कम है इसलिए ऊपर की तरफ मूव करेगा, अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा, वाटर एक्सटर्नल फेज होगा। तो अपवर्ड क्रीमिंग किसमें होगी, ओ डब्ल्यू इमल्शन में, और डाउनवर्ड क्रीमिंग किसमें होगी, डब्ल्यू ओ इमल्शन में। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, A, A is the right answer. ये क्या हो जाएगा दोस्तों, राइट आंसर। तो यहां पर चेक कर सकते हैं हम, A is the right answer है। चलिए ओके, आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number 2991, tonicity of the solution may be determined by which of the following method, haemolytic method, colligative method, cryoscopic method. तो दोस्तों यहां पर जो करेक्ट आंसर होने वाला हमारे पास both A and B, yes, haemolytic method और कॉलिगेटिव मेथड, ये दोनों मेथड होती है, इससे आपके पार्टिकल की, सॉरी सिस्टम की आप टोनोसिटी मेजर करते हो। यस, ये दोनों मेथड है। अब ये, ये क्या है, method of measurement of tonicity, homolytic method और कॉलिगेटिव मेथड, और मेथड ऑफ एडजस्टिंग टोनोसिटी कौन सी होती है, cryoscopic method of freezing point depression, sodium chloride equivalent method, white, white Vincent method और स्प्रॉल मेथड। ये चार मेथड से टोनोसिटी एडजस्टमेंट करते हैं। देखिए क्वेश्चन में जो था क्रायोस्कोपिक मेथड, ये टोनोसिटी एडजस्टमेंट की मेथड होती है, जबकि टोनोसिटी को मेजर करने की जो मेथड होती है हीमोलाइटिक और कॉलिगेटिव मेथड होती है। याद रखना ये एडजस्टमेंट की मेथड है और ये मेजरमेंट की मेथड है, इन दोनों को याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number 2992, pseudoplastic flow and dilatant flow are also known as shear thinning system and shear thickening system, shear thinning system, shear, uh, shear thickening and shear thinning system, elastic deformation, plastic deformation, flocculated and deflocculated. देखिए यहाँ पर सी और डी ऑप्शन तो होगा नहीं, इलास्टिक और प्लास्टिक जैसा कुछ होता नहीं है।
यहाँ पर ए और बी में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ठीक है, ए और बी में देखते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा जो आपका डायलेटेंट फ्लो है, डायलेटेंट फ्लो से आपको ऐसा लग रहा है कि डायलेटेंट मतलब कैसा हो गया आपका, थिन हो गया, पतला हो गया, लेकिन उल्टा होता है कि डायलेटेंट में वॉल्यूम इंक्रीज होता है लेकिन सिस्टम कैसा हो जाता है, थिक हो जाता है। तो ये शेयर थिकनिंग सिस्टम होता है। और सूडोप्लास्टिक सिस्टम में जब शेयर स्ट्रेस लगाते हैं तो सिस्टम कैसा आपका मीडियम जो आपका ऑब्जेक्ट है वो कैसा हो जाता है, थिन हो जाता है, इसलिए इसको सिन शेयर थिनिंग सिस्टम बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर सूडोप्लास्टिक के लिए शेयर थिनिंग और डायलेटेंट के लिए शेयर थिकनिंग होगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, A is the right answer. चलिए आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये इसका पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है, आप देख सकते हैं। Ethylene diamine is an example of unidentate ligand, bidentate ligand, hexadentate ligand और टेट्राडेंटेट लिगेंड। इथिलीन डाइअमीन दिमाग में आती तुरंत question, ethylene diamine tetraacetate hexadentate, hexadentate होता है, दिमाग में सीधा आंसर, एक ही आंसर जाएगा सीधा हेक्साडेंटेट। लेकिन दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इथिलीन डाइअमीन है अकेला, ये बाइडेंटेड होता है। इथिलीन डाइअमीन टेट्राएसीटेट वो हेक्साडेंटेड होता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी, बाइडेंटेड, याद रखिएगा। तो ये पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर बाइडेंटेड का example, unidentate ammonia, bidentate ethylene diamine, tetradentate triethylene tetramine, hexadentate EDTA. चलिए एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए, अगर फार्मासिस्ट एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं और अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, क्वालिफाइड होना चाहते हैं, तो उसके लिए आज ही आपकी ये, आपके लिए दो बुक अवेलेबल हैं हमारी ऐप पर, या कह सकते हैं कि मार्केट में अवेलेबल हैं। Pharmacist at, uh, exam at your finger tips, theory और एमसीक्यू दोनों की बुक्स अवेलेबल हैं और ये दोनों बुक कलर्ड्स हैं, बहुत कम प्राइस पर हैं और इनका जो, जो कह सकते हैं कि डिजाइनिंग है, कंटेंट है, अकॉर्डिंग टू सिलेबस है, आपके जो फार्मासिस्ट का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग इनको डिजाइन किया गया है। अ, थ्योरी बुक की खास बात मैं बताऊं, इसमें वेल समराइज्ड फॉर्म में आपकी थ्योरी दी गई है, मतलब गागर में सागर भर दिया गया है, शॉर्ट और समराइज नोट्स हैं। और अगर बात करें कि ऑब्जेक्टिव बुक्स के बारे में, objective, a, at your finger tips के बारे में बात करें तो यहाँ पर अगर बात करें तो इसमें पूरे जो, जो आपके क्वेश्चंस हैं वो आपके, अ, क्लासिफाइड फॉर्म में according to titles, according to subject, according to topic. तो डेफिनेटली ये जो दोनों बुक्स हैं पायोनियरिंग टूल होंगे आप लोगों के लिए, ए, जो जिससे आपको क्या होगा कि, अ, बहुत एडवांटेज मिलेगा एग्जाम में। तो चलिए आज ही इसको बुक कर लीजिए और अपनी सक्सेस को श्योर कीजिए। चलिए आगे बस बढ़ते हैं question number 2994। What, uh, what one usually measure when perform drape test to evaluate the efficacy of wetting agent? क्या मेजर करते हैं, ठीक है ना। ये क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछा गया है, इसमें पूछा गया है कि ड्रेप टेस्ट में क्या मेजर करते हैं। Option A time, option B surface tension, option C contact angle और ऑप्शन डी इंटरफेशियल टेंशन। तो हमारे दिमाग में वेटिंग एजेंट जैसे ही आता है हम कॉन्टैक्ट एंगल फटाक से लगा देते हैं। बेटा यहाँ पर कॉन्टैक्ट एंगल मेजर बाद में होगा, लेकिन डायरेक्टली ये इनडायरेक्टली कॉन्टैक्ट एंगल मेजर नहीं हो रहा। एक्चुअल में इसमें ड्रेप टेस्ट में हम क्या करते हैं, इफिकेसी टेस्ट करते हैं। किसकी? आपके वेटिंग एजेंट की। कॉन्टैक्ट एंगल मेजर नहीं कर रहे, इफिकेसी टेस्ट कर रहे हैं हम। किसकी?
किसकी? वेटिंग एजेंट की। तो वेटिंग एजेंट कितना इफेक्टिव है? तो वेटिंग एजेंट किसी मटेरियल को जितनी जल्दी वेट करेगा, वेटिंग एजेंट की हेल्प से, अगर मान लीजिए कोई वेटिंग एजेंट यूज कर रहे हैं मीडियम में, तो उस वेटिंग एजेंट की हेल्प से वो आपका सॉलिड कितनी जल्दी आपके लिक्विड से वेट करेगा, उतना अच्छा वेटिंग एजेंट कहलाएगा। ठीक है, तो इसमें कितनी जल्दी, कितनी जल्दी वेट करेगा, जल्दी मतलब टाइम, ये किसको बता रहा है? टाइम को बता रहा है कि जितना कम टाइम लगेगा उतना अच्छा वेटिंग एजेंट, एजेंट होगा। मतलब किसी सॉलिड को लिक्विड से वेट कराने के लिए अगर हम वेटिंग एजेंट यूज करते हैं तो वो वेटिंग एजेंट कितना कम समय लेगा वह उस, उतना ही अच्छा या उतना एक्सीलेंट वेटिंग एजेंट होगा। तो यदि हम यहाँ पर बात करें एक्सीलेंट वेटिंग एजेंट कौन से, कि जो टाइम कम ले, और पुअर वेटिंग एजेंट कौन होते हैं जो टाइम ज्यादा ले। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? A is the right answer. चलिए पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसमें टाइम मेजर करते हैं, कॉटन यार्न लेते हैं, उसको आप कह सकते हैं वेटिंग एजेंट के सॉल्यूशन में आप उसको कॉटन यार्न को आप प्लेस कर देते हो। कॉटन यार्न को श्रिंक होने में कितना टाइम लग, लगता है श्रिंक होने में, उस टाइम को नोट कर लेते हैं। जितना कम टाइम लगे उतना अच्छा वेटिंग एजेंट होगा। चलिए आगे बात करते हैं। Surface tension can be determined by BET equation, Poiseuille's equation, Kozeny Carman equation. तो देखिए कि सरफेस एरिया वाला क्वेश्चन बताया था मैंने कि सरफेस एरिया को मेजरमेंट करने की मेथड, तो मैंने आपको बताया था दो मेथड यूज करते हैं, एक एयर परमेबिलिटी मेथड होती है और गैस एडजॉर्प्शन मेथड होती है। गैस एडजॉर्प्शन मेथड में हम बीईटी इक्वेशन यूज करते हैं और पोइजलिस इक्वेशन और कोजनी कार्मन इक्वेशन के लिए हम क्या करते हैं, कौन सा, किसके लिए, एयर परमेबिलिटी मेथड में यूज करते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर बीईटी इक्वेशन, पोइजलिस इक्वेशन और कोजनी कार्मन इक्वेशन, ये तीनों के तीनों इक्वेशन सरफेस एरिया को डिटरमाइन करने के लिए यूटिलाइज की जाती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा आपका कौन सा आंसर होगा, D is the right answer. चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, D is the right answer. और ये पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आपके पास है, इसको आप देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। The angle of repose is calculated by tan theta equal to radius upon height, tan theta equal to 1 plus radius upon height, tan theta equal to 1 minus radius upon height और tan theta equal to height upon radius. तो मैंने आपको ये पहले ही बताया था, जो आपका एंगल ऑफ रिपोज होता है वो आपका जो पाइल की हाइट रहती है और रेडियस, ठीक है ना, उनके बीच का एंगल होता है, ये मैक्सिमम एंगल, ये एंगल। तो tan theta equal to H upon R, ये होता है आपका correct answer. Tan theta equal to, यानी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D, D is the right answer. चलिए इसको याद रखिए, D is the right answer. और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको पॉसिबल डिस्क्रिप्शन में, ठीक है ना, ये इसका पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए, the above mercury displacement method used to determination of true density, granular density, bulk density, all of the above. तो इनमें से कौन सी मेथड है जिससे मरकरी डिस्प्लेसमेंट मेथड के थ्रू, इनमें से कौन सा जो पैरामीटर है आपका, पाउडर का कौन सा पैरामीटर है जिस मरकरी डिस्प्लेसमेंट मेथड के थ्रू डिटरमाइन किया जाता है? Option A true density, option B granular density, option C bulk density और option D all of the above. तो दोस्तों यहाँ पर आपको याद रखना है कि ट्रू डेंसिटी को हम मरकरी सॉरी ग्रेनुलर डेंसिटी को हम मरकरी डिस्प्लेसमेंट मेथड के थ्रू डिटरमाइन करते हैं और ट्रू डेंसिटी के लिए पिक्नोमीटर के थ्रू डिटरमाइन करते हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पर? Granular density. B is the right answer, granular density. चलिए देखते हैं हम लोग इसका पॉसिबल डिस्क्रिप्शन क्या है। तो देखिए ग्रेनुलर डेंसिटी के लिए मरकरी डिस्प्लेसमेंट मेथड यूज करते हैं और बल्क डेंसिटी के लिए बल्क डेंसिटी अपरेटस और ट्रू डेंसिटी के गैस डिस्प्लेसमेंट मेथड और लिक्विड डिस्प्लेसमेंट मेथड यूज की जाते हैं। Next question number 22998, 48% porosity occurs in which type of packaging? 48% packaging बहुत ज्यादा 48% पोरोसिटी है, ज्यादा पोरोसिटी है। देखिए दो टाइप पोरोसिटी होती है, एक 26% पोरोसिटी हो सकती है, 48% पोरोसिटी होती है। 26% अगर पोरोसिटी है तो उसको क्लोज सिस्टम बोलते हैं और 48% पोरोसिटी है तो उसको ओपन सिस्टम बोलते हैं। तो यहाँ पर क्यूबिक जो सिस्टम होता है वो कैसा होता है आपका? क्लोज, आपका ओपन टाइप का सिस्टम होता है। रोम्बोहेड्रल पैकेजिंग जो होती है आपका कैसा होता है आपका? क्लोज सिस्टम होता है, कम पोरोसिटी वाला था। रोम्बोहेड्रल में 26% क्या होती है? पोरोसिटी होती है। क्यूबिक सिस्टम में 48% पोरोसिटी होती है। तो याद रखना इसका आंसर क्या हो जाएगा? B, cubic packing. ये पॉसिबल आप देख सकते हैं इसका description, open packing, close packing. Open में देखें तो ओपन पैकिंग में या लूजेस्ट पैकिंग या क्यूबिक पैकिंग में 48% पोरोसिटी इस तरीके से, और क्लोजेस्ट रोम्बोहेड्रल पैकिंग में 26% पोरोसिटी होती है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Question number two triple nine, surface tension of water is dyne per centimetre. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में पूछा गया है। 42, 22, 72, 98। तो याद रखना दोस्तों, surface tension of water at 20 degree centigrade या रूम टेम्परेचर पर होती है 72 डाइन पर सेंटीमीटर। इसको आप याद रख लीजिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। करेक्ट आंसर सी। ये पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं। ओलिक एसिड की 32.5, बेंजीन की 28.9, क्लोरोफॉर्म की 27.1, ऑलिव ऑयल की 35.8, वाटर की 72.8। वहीं इंटरफेशियल टेंशन के बारे में बात करें तो आपका ओलिक एसिड का 15.6, बेंजीन का 13, 30.5, क्लोरोफॉर्म का 30.8, ऑलिव ऑयल का 22.9 होता है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए, सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आज के लेक्चर की यही है कि हमारा ESIC PHARMACIST के लिए एक ऑनलाइन CRASH COURSE शुरू हो चुका है, जिसकी प्राइस बेहद ही कम रखी गई है। इसमें आपको लाइव क्लासेस के अलावा आपको recorded video lectures, online test series, साथ ही साथ प्रीवियस MCQ, और e-notes मिलने वाले। प्राइस मात्र उन्नीस सौ निन्यानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए है। आप 1999 में इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं और अभी हो सकता है ऑफर चल रहा हो तो आपको इससे भी कम में मिल जाए। और यदि आप फार्मासिस्ट के लिए टेस्ट, फार्मासिस्ट एग्जाम के लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी आपको 25 रुपीज में आपको मिल जाएगी। इसके लिए दोनों कोर्सेज के लिए आपको कुछ नहीं करना, हमारे GDC CLASSES APP को जाकर डाउनलोड करना, इंस्टॉल करना है और फिर अपना पेमेंट करके आपका कोर्स आपको मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 3000, मतलब आज के लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन और इस सीरीज का 3000वां क्वेश्चन। अभी देखिए क्वेश्चन अभी बाकी है, टोटल 5000 करने हैं अभी, अब अभी 2000 क्वेश्चन और बचे हुए हैं। ये 3000वां क्वेश्चन है। Which one of the following viscometer can be used for characterize, characterizing non-Newtonian system? किसके लिए? नॉन न्यूटोनियन सिस्टम के लिए यूटिलाइज होता है। Falling sphere, cup and bob, capillary viscometer, Hoppler viscometer. देखिए फॉलिंग स्फीयर, कैपिलरी विस्कोमीटर और होपलर विस्कोमीटर, ये तीनों के तीनों आपके न्यूटोनियन के लिए यूज होते हैं। किसके लिए? न्यूटोनियन के लिए। और पहले भी देख चुके हैं cup and bob and cone and plate, ये नॉन न्यूटोनियन के लिए यूज होते हैं, इसको याद रख लीजिएगा। किसके लिए? नॉन न्यूटोनियन के लिए। तो करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? B is the right answer. Yes, B is the right answer. और ये आप पॉसिबल डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं यहाँ पर। Multi point viscometer non Newtonian के लिए यूज होता है, cup and bob, cone and plate और single point viscometer Newtonian flow के लिए यूज होता है, फॉलिंग स्फीयर और कैपिलरी विस्कोमीटर। चलिए दोस्तों इस लेक्चर में इतना ही। डेफिनेटली आपने इस लेक्चर में सब्जेक्ट Physical Pharmaceutics के बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखा, समझा, जाना और बहुत सारे कंसेप्ट आपको क्लियर हुए इससे। और डेफिनेटली ये जो कंसेप्ट है आपके, ये जो क्वेश्चन है आपको आपके एग्जाम में हेल्प करने वाले हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से मन लगाकर पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि अगर पढ़ाई करेंगे तो डेफिनेटली अपनी मंजिल को पा लेंगे। तो चलिए, तो अपना बहुत ख्याल रखिए और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ, कुछ नए अच्छे डिस्क्रिप्शंस के साथ। Thank you so much, take care, bye bye.